हेलो दोस्तों, welcome to main point study. So आज हम करने वाले हैं CHAPTER 2 CLASS 10 का संघवाद, सामाजिक विज्ञान का ये चैप्टर है और ये है पार्ट 4। ठीक है, 1, 2 एंड थर्ड पार्ट मैं पहले अपलोड कर चुका हूँ, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, पहले वो जाकर देखना, तभी आपको चैप्टर बिल्कुल सीक्वेंस में अच्छे से क्लियर होगा। ओके, तो ये लास्ट टॉपिक है हमारा, ठीक है, ये लास्ट पार्ट है, पूरा का पूरा चैप्टर आज खत्म करवा दूंगा मैं, ठीक है जी। तो देखो, जो हमारा लास्ट पार्ट है वो है भारत में विकेंद्रीकरण। ठीक है, अभी तक हमने दो टाइप की सरकार के बारे में पढ़ा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार। केंद्र सरकार वो होती है जो पूरे के पूरे देश के लिए होती है, राज्य सरकार वो होती है जो पूरे के पूरे राज्य के लिए होती है। ठीक है, जैसे इस टाइम बात करूँ तो केंद्र के अंदर बीजेपी की सरकार है, ठीक है, अभी मैं 2020 की बात कर रहा हूँ मैं, ओके। और अगर मैं वेस्ट बंगाल की देखूँ जो एक राज्य है, वहाँ पर ममता बनर्जी की सरकार है। ठीक है, क्लियर हो गया आपको कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार, इन दोनों सरकार के बारे में पढ़ा। पर दिक्कत पता है क्या दोस्त, इंडिया है ना एक बहुत बड़ी कंट्री है, ठीक है, इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा है दूसरी कंट्री से, ठीक है। तो यहाँ पर दो स्तर की सरकार से काम नहीं चलेगा, एक तीसरे स्तर की सरकार को भी लाना ज़रूरी हो गया था, ठीक है। क्योंकि अगर मैं बात करूँ राज्य की, तो एक चीफ मिनिस्टर पूरे के पूरे राज्य को नहीं देख पाता। अगर मैं आपको बात बताऊँ ना यूपी की जो पॉपुलेशन है वो पाकिस्तान से ज़्यादा है, ठीक है, और रशिया से भी ज़्यादा है। तो इसीलिए जो इंडिया है वो एक बहुत बड़ी कंट्री है और यहाँ पर दो स्तर की सरकारों से काम नहीं चलता, इसलिए एक तीसरे स्तर की सरकार भी लाई गई, ठीक है, जो एक एरिया की होती थी, ठीक है। जैसे इसको गाँव में क्या कहा जाता है, पंचायत कहा जाता है, और शहर में इसको म्युनिसिपैलिटीज़ कहा जाता है या एमसीडी वगैरह का। दिल्ली के अंदर तो एमसीडी कहा जाता है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली। आपके एरिया में क्या कहा जाता है आप मेरे को बताना, ठीक है। तो एक तीसरे टायर की गवर्नमेंट भी लाई गई, तीसरे स्तर की सरकार भी लाई गई, ठीक है। अब पहली बात तो ये है कि तीसरे स्तर की सरकार क्यों लाई गई, थोड़ा फैक्ट हम देख लेते हैं। विकेंद्रीकरण का मतलब मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, इसकी डेफिनेशन भी आ जाती है, बट मैं थोड़ा सा पहले इंडिया के बारे में बता देता हूँ। हमने अपने देश की दो स्तर वाली सरकार की चर्चा की है, पर भारत जैसे विशाल देश में सिर्फ दो स्तर की शासन व्यवस्था से ही बढ़िया शासन नहीं चल सकता, ठीक है। जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश या अपना यूपी रूस से बड़ा है। उत्तर प्रदेश की जो पॉपुलेशन है वो रूस से ज़्यादा है, पाकिस्तान से ज़्यादा है। महाराष्ट्र लगभग जर्मनी के बराबर है, मतलब महाराष्ट्र जो हमारा एक स्टेट है उसकी जो पॉपुलेशन है वो जर्मनी की पॉपुलेशन से भी ज़्यादा है, ठीक है। और ऊपर से भारत के अंदर अंदरूनी विविधताएं भी बहुत हैं, अलग अलग कल्चर के लोग रहते हैं एक ही स्टेट के अंदर, ठीक है। तो भारत में संघीय सत्ता की साझेदारी तीन स्तर पर करने की ज़रूरत है, जिसमें तीसरा स्तर राज्य सरकार के नीचे, मतलब तीसरे स्तर का नाम है स्थानीय सरकार। मतलब एक हो गई केंद्र सरकार जो पूरे देश के लिए, एक हो गई राज्य सरकार जो पूरे राज्य के लिए, और एक स्थान के लिए स्थानीय सरकार हो गई, ठीक है जी। क्लियर हो गया आपको, ये जो एमसीडी वगैरह होता है, सरपंच वगैरह होता है, ठीक है। और ये जो तीसरा स्तर होगा, यानी ये जो स्थानीय सरकार होगी, ये राज्य सरकार के नीचे होगी, मतलब केंद्र सरकार के अंडर आता है राज्य सरकार, राज्य सरकार के अंडर आता है स्थानीय सरकार, ठीक है।
और इसके परिणाम स्वरूप 3 स्तर की सरकार का संघीय ढांचा सामने आया, जिसमें तीसरे स्तर को स्थानीय शासन का नाम दिया गया या कहा जाता है। ये आपको पता चल चुका है। अब सुनो, विकेंद्रीकरण का मतलब क्या होता है। जब केंद्र सरकार और राज्य सरकार से शक्तियां लेकर स्थानीय सरकार को दी जाती है तो इसे ही सत्ता का विकेंद्रीकरण कहते हैं। ठीक है, अब देखो तीसरे स्तर की सरकार तो बना दी, ठीक है, मतलब ये पंचायत और एमसीडी तो बना दी, बट इनको पावर भी तो देनी है। बिना पावर के फिर बनाने का तीसरा स्तर क्या फ़ायदा। तो इसीलिए केंद्र सरकार और राज्य सरकार से कुछ कुछ पावर लेकर इस स्थानीय सरकार को दी गई, तीसरे स्तर की सरकार को दी गई। इसे ही कहा जाता है सत्ता का विकेंद्रीकरण। मतलब जो पावर है वो बट गई, उसका विकेंद्रीकरण हो गया। ठीक है, तो इसे ही कहते हैं सत्ता का विकेंद्रीकरण। ठीक है, अब क्वेश्चन ये आता है कि स्थानीय सरकार बनाने की क्या ज़रूरत है। जब केंद्र सरकार और राज्य सरकार बनी हुई है तो एक एरिया के लिए स्थानीय सरकार बनाने का क्या मतलब है, क्यों ज़रूरी है स्थानीय सरकार का होना। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है आपको, स्थानीय सरकार का महत्व या स्थानीय सरकारें क्यों ज़रूरी हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा वैसे ही बता देता हूँ। देखो बहुत सारे ऐसे मुद्दे होते हैं जिनको स्थानीय, अब देखो जैसे कि आपके एरिया में बल्ब ख़राब हो जाए तो आप चीफ मिनिस्टर से थोड़ा ना बोलोगे, सीएम से थोड़ा ना बोलोगे, या पीएम को लेटर थोड़ा ना लिखोगे कि आपके एरिया में पार्क के अंदर एक बल्ब ख़राब हो गया है ना। और ये तो पहला पॉइंट था कि अनेक मुद्दों और समस्याओं का निपटारा स्थानीय स्तर पर बढ़िया ढंग से किया जा सकता है। ठीक है, पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा पॉइंट ये है कि जो स्थानीय लोग रहते हैं वहाँ पर, ठीक है, वहाँ से ही अगर कोई स्थानीय सरकार का नेता चुना जाएगा तो उसको अपने एरिया की परेशानियों के बारे में अच्छा पता होगा। मान लो आपका एक एरिया है, आपके एरिया के अंदर स्कूल नहीं है, ठीक है, बट जो राज्य सरकार और केंद्र सरकार है आपके एरिया में रोड बनाने पे ज़्यादा ध्यान दे रही है, है ना, क्योंकि उनको नहीं पता। सीएम को क्या पता कि आपके एरिया में क्या प्रॉब्लम है, या पीएम को क्या पता कि आपके एरिया में क्या प्रॉब्लम है। तो इसलिए तीसरे स्तर की सरकार होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसमें से जो नेता चुना जाए वो आपके इलाके में से चुना जाए और उसको पता होगा कि हमारे एरिया की क्या प्रॉब्लम है और उसको वो अच्छे तरीके से सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, और उन्हें पता होगा कि पैसे कहाँ खर्च करने चाहिए, कितने खर्च करने चाहिए, ठीक है, और वो अच्छे से उपयोग कर पाएंगे। और तीसरा पॉइंट ये है कि इससे क्या होता है कि लोगों की भागीदारी बढ़ती है। अब देखो लोगों को पता होगा कि यार जिस भी बंदे को हम अपने एरिया में एमसीडी का मेयर वगैरह चुनेंगे, लोकल सरकार या जिसे कह सकते हैं हम स्थानीय सरकार का नेता चुनेंगे, वो हमारे एरिया के लिए काम करेगा। ठीक है, और उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट हम पे पड़ेगा, तो वोट देने ज़रूर जाएंगे जब भी स्थानीय सरकार के वोटिंग होगी या इलेक्शन होंगे। और ऐसे ही इससे क्या होता है कि लोकतांत्रिक सरकार में उनकी भागीदारी बढ़ती है। ठीक है, फिर उन्हें लगेगा कि यार राज्य में भी वोट, राज्य सरकार के जब इलेक्शन हो, चीफ मिनिस्टर के जब इलेक्शन हो तब भी वोट देने जाना चाहिए, फिर वो पीएम के वोट देने के लिए भी जाएंगे। तो इसीलिए स्थानीय सरकार जो है उसका सीधा इम्पैक्ट पड़ता है लोगों पे। स्थानीय सरकार जो काम करती है वो डायरेक्टली वहाँ पर रहने वाले लोगों को इफेक्ट करती है। तो इसलिए जो लोग हैं अपना पार्टिसिपेशन ज़्यादा दिखाएंगे इलेक्शन वगैरह में, वोटिंग ज़्यादा करेंगे और इससे कहीं ना कहीं लोकतांत्रिक जो भागीदारी है उनकी वो बढ़ेगी और देश थोड़ा मजबूत होगा। ओके, अब एक बार पॉइंट पढ़ लेते हैं हम। अनेक मुद्दों और समस्याओं का निपटारा स्थानीय स्तर पर ही बढ़िया ढंग से किया जा सकता है। आपके एरिया में बल्ब ख़राब हो गया है, मान लो आपने सीएम और पीएम को लेटर भी लिखा, तो ऐसे थोड़ा ना कि अगले दिन ही बल्ब लग जाएगा, थोड़ा टाइम लगेगा लेटर उनके पास पहुंचने में, पढ़ेंगे फिर भेजेंगे टीम। बट अगर आपके एरिया में स्थानीय सरकार होगी तो वो एक ही दिन में काम करवा देगी, ऑफिस उनका पास में ही होगा आपके एरिया के अंदर, जाके बोलो बल्ब चेंज। ठीक है, लोगों को अपने इलाके की समस्याओं की बेहतर समझ होती है। लोगों को इस बात की अच्छी जानकारी होती है कि पैसे कहाँ खर्च किए जाएं और चीज़ों का अधिक कुशलता से प्रयोग किस तरह से किया जा सकता है। मतलब मैंने आपको बता ही दिया था कि आपके एरिया में मान लो स्कूल कम है, बट जो राज्य सरकार है वो क्या कर रही है, रोड बना रही है। तो अगर आपके एरिया में लोकल गवर्नमेंट होती या जिसे स्थानीय सरकार बोलते हैं, तो वहाँ पर जो नेता चुना गया होता आपके एरिया से ही चुना गया होता और उसको पता होता कि आपके एरिया में स्कूल की ज़रूरत है, ठीक है, और वो पैसों को भी अच्छे से खर्च कर पाता। ठीक है, मेरे कहने का मतलब है क्योंकि उसको पता होता कि इस एरिया में ये जो चीज़ें हैं कितने की आएंगी, कहाँ से आएंगी, तो वो अच्छे से पैसों को कुशल तरीके से उपयोग कर पाता लोगों के वेलफेयर के लिए, लोगों के उत्थान के लिए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है स्थानीय स्तर पर लोगों को फैसलों में सीधे भागीदारी बनाना भी संभव हो जाता है। इससे लोकतांत्रिक भागीदारी की आदत पड़ती है। इसका मतलब जो स्थानीय सरकार है उनको लोग चुनने के लिए ज़रूर जाते हैं क्योंकि उनको पता है इससे डायरेक्टली हमारे एरिया पे इफेक्ट पड़ेगा। तो इससे क्या होता है, लोकतांत्रिक भागीदारी भी बढ़ती है, मतलब वो इलेक्शन वगैरह में थोड़ा सा ज़्यादा पार्टिसिपेशन दिखाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि स्थानीय सरकारों की स्थापना स्वशासन के लोकतांत्रिक सिद्धांत को वास्तविक बनाने का सबसे अच्छा तरीका है। ठीक है, अब देखो स्वशासन का मतलब मैं आपको बता देता हूँ, मेरी बात ध्यान से सुनना। जो पीएम है वो गुजरात में रहते थे, गुजरात के लीडर थे, वो दिल्ली के तो थे नहीं या मेरे एरिया को तो थे नहीं, तो मेरे को ये लगेगा कि यार ये स्वशासन नहीं हो रहा। बट जो भी पर्सन मेरे एरिया से स्थानीय सरकार से चुना जाएगा वो मेरे एरिया से ही होगा, तो मेरे को लगेगा हाँ जी स्वशासन हो रहा है, मेरे एरिया से चुना गया बंदा ही हमारे एरिया पे शासन कर रहा है, है ना। तो हमारे संविधान में भी लिखा गया है कि स्वशासन का लोकतांत्रिक सिद्धांत होना चाहिए और वो स्थानीय सरकार से होता भी है। ठीक है, क्लियर हो गया। अब हम ये देखेंगे जो विकेंद्रीकरण किया गया था, मतलब केंद्र सरकार और राज्य सरकार से पावर लेके जो तीसरे स्तर को दी गई थी, जो स्थानीय सरकार को दी गई थी पावर, वो कब दी गई थी, ठीक है, और गांव में उस स्थानीय सरकार को किस नाम से जानते हैं और शहर में उस स्थानीय सरकार को किस नाम से जानते हैं। ठीक है, देखो अगर मैं बात करूँ राज्य सरकार, तो हर राज्य में राज्य सरकार के नाम से ही जाना जाता है, उसके लीडर को चीफ मिनिस्टर या मुख्यमंत्री के नाम से जाना जाता है। बट क्या स्थानीय सरकार में भी ऐसा है? नहीं, ऐसा नहीं है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो विकेंद्रीकरण की ज़रूरत हमारे संविधान में भी स्वीकार की गई। इसके बाद से गांव और शहर के स्तर पर भी सत्ता का विकेंद्रीकरण की कोशिश हुई। मतलब ये बात पहले ही हमारे संविधान, जब हमारा संविधान बन चुका था तभी हमने डिसाइड कर लिया था कि यार तीसरे स्तर की सरकार तो बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि हमारा जो भारत है वो एक बड़ा देश है और तीसरे स्तर की सरकार का होना भी ज़रूरी है। तो इसलिए गांव में क्या बनाई गई, ग्राम पंचायत बनाई गई और नगर में नगर पालिका बनाई गई। ठीक है, ये तीसरे स्तर की सरकारों के नाम है। ठीक है, गाँव में उसे ग्राम पंचायत बोला जाता था और नगर में उसे नगर पालिका बोला जाता था। परंतु इन्हें राज्य से सीधे नियंत्रण में रखा गया था। इसके चुनाव भी नियमित ढंग से नहीं करवाए जाते थे और ना ही इनके पास अपने कोई अधिकार थे ना संसाधन थे। अब देखो होता क्या था, मतलब हमारा जब संविधान बना था उसके बाद बना तो दी थी ये तीसरे स्तर की सरकार, बट इनको पावर नहीं दी गई थी। ये राज्य सरकार के अंडर आते थे, इनका चुनाव ढंग से नहीं होता था, होता ही नहीं था नियमित रूप से, इनका चुनाव भी नहीं होता था और ना ही इनके पास कोई अधिकार थे और ना ही संसाधन थे। ये प्रॉब्लम आती थी। बट फिर क्या हुआ, 1992 के अंदर एक बड़ा कदम उठाया गया, ठीक है, स्थानीय सरकार के लिए, और उनको भी पावर दी गई और हमारे संविधान में कुछ चेंज किया गया स्थानीय सरकार को लेकर। ठीक है, उसके कुछ पॉइंट नीचे दे रखे हैं, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं आपको बताऊंगा क्या क्या थे ये पॉइंट। वास्तविक विकेंद्रीकरण की दिशा में एक बड़ा कदम 1992 में उठाया गया। संविधान में संशोधन करके लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के इस तीसरे स्तर को ज़्यादा शक्तिशाली और प्रभावी बनाया गया। 1992 में चेंज किया गया और स्थानीय सरकार को ज़्यादा पावरफुल और प्रभावी बनाया गया। ठीक है, 1992 में किए गए बदलाव नीचे निम्नलिखित हैं। तो ये सारे के सारे बदलाव हैं, बार बार ये पूछा जाता है एग्जाम में। पहला जो बदलाव था 1992 में स्थानीय सरकार को लेकर ये किया गया कि स्थानीय निकाय यानी स्थानीय सरकारों का चुनाव नियमित रूप से करवाना संवैधानिक तौर पर जरूरी कर दिया गया। 1992 में पहला चेंज तो ये बोला कि जी अब आपको स्थानीय सरकार के जो इलेक्शन होते हैं रेगुलर करवाने पड़ेंगे। रेगुलर मतलब हर 5 साल में करवाने पड़ेंगे, ऐसा नहीं कर सकते आप कि एक 5 साल में करवाए फिर रोक दिए, ऐसा नहीं कर सकते आप। ठीक है, इनका जो इलेक्शन है वो नियमित रूप से होना चाहिए। पहली बात ये बोली, पहला चेंज ये किया 1992 में। दूसरा चेंज ये किया कि स्थानीय निकायों के सदस्यों के पदों के लिए अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों और पिछड़ी जातियों के लिए सीटें आरक्षित कर दी और SC ST OBC के लिए स्थानीय सरकारों में भी, स्थानीय निकायों में भी कुछ जो पद थे वो आरक्षित कर दिए। ठीक है, कुछ सीटें आरक्षित कर दी। ये बदलाव किया 1992 में। तीसरा ये किया कि 1/3 जो सीटें थी कम से कम वो महिलाओं के लिए आरक्षित कर दी गई। मतलब ये बोला गया कि कम से कम 1/3 सीटें, अगर मान लो 100 स्थानीय सरकार के बंदे चुने गए हैं तो उसमें से कम से कम 33 तो वुमेन होनी ही चाहिए।
ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट ये बोला गया कि हर राज्य में पंचायत और नगरपालिका के चुनाव कराने के लिए राज्य चुनाव आयोग नामक एक स्वतंत्र संस्था का गठन किया गया। ठीक है, मतलब नियमित रूप से चुनाव होते रहे स्थानीय सरकार के लिए, इसीलिए एक राज्य चुनाव आयोग बनाया गया जिनका काम ही यही था कि राज्य की पंचायत और नगरपालिका के चुनाव कराना, यानी स्थानीय सरकार के चुनाव करवाना। ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, राज्य सरकार को अपने राजस्व और अधिकारों का कुछ हिस्सा इन स्थानीय स्वशासी निकायों यानी स्थानीय सरकार को देना पड़ता है। सत्ता के भागीदारी की प्रकृति हर राज्य में अलग अलग है। मतलब 1992 में राज्य सरकार को ये बोला गया कि आपको भी अपने कुछ अधिकार और कुछ संसाधन स्थानीय सरकार को भी देने पड़ेंगे। ठीक है, बट अलग अलग राज्य में अलग अलग सीन था, मतलब कोई कोई राज्य ज़्यादा पावर देता था, कोई कोई राज्य कम पावर देता था। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे कि गांव में जो स्थानीय सरकार थी वो कैसे चलती थी, गांव में स्थानीय सरकार को किस नाम से जाना जाता था। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं, गांव के स्तर पर मौजूद स्थानीय शासन व्यवस्था को पंचायत राज के नाम से जाना जाता है। मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन एक मार्क्स में ज़रूर आता है कि पंचायत राज किसे कहते हैं। गांव के स्तर पर मौजूद स्थानीय शासन व्यवस्था को पंचायत राज के नाम से जाना जाता है। ठीक है जी। अब होता क्या था, एक गांव में मान लो, ठीक है, एक गांव के अंदर क्या होता था कि इलेक्शन होते थे स्थानीय सरकार के और कुछ अध्यक्ष चुने जाते थे और एक प्रधान चुना जाता था, एक लीडर चुना जाता था जिसको हम सरपंच भी कहते हैं। मतलब जो गांव के अंदर एक पंचायत के चुनाव होते थे उसमें बहुत सारे सदस्य चुने जाते थे जिनको अध्यक्ष बोला जाता था और एक प्रधान या लीडर चुना जाता था जिसको सरपंच बोला जाता था। ठीक है, अब इनको कौन चुनता था? इनको चुनते थे गाँव के वयस्क लोग। ठीक है, यानी जो 18+ होते थे ना वो लोग चुनते थे वोटिंग करके। ठीक है, और इनका चुनाव गांव अथवा वार्ड में रहने वाले सभी वयस्क लोग मतदान के जरिए करते हैं। ठीक है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। पंचायत का नाम ग्राम सभा की देखरेख में चलता है। मतलब जो पंचायत ये काम करती है वाली, ये जो पंचायत है ये जो काम करती है ना, ग्राम सभा की देखरेख में करती है। अभी ग्राम सभा कौन होती है? एक्चुअल में ग्राम सभा के अंदर उस गांव के सारे के सारे वयस्क लोग आते हैं जिन्होंने वोट देकर चुना होता है। मतलब ये सारे के सारे लोग हैं ना जिन्होंने वोट देकर इस सरपंच को चुना होता है, ठीक है, वही सारे के सारे लोग होते हैं जो ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। ठीक है, और इनकी बैठक जो है साल में कम से कम 3 बार तो होती ही होती है। ठीक है, ग्राम पंचायत की बैठक साल में 3 बार तो होती होती है। ओके जी, क्लियर हो गया। तो यानी हमें समझ आ गया कि एक गांव, अब जब एक गांव होता है तो उसको हम बोलते हैं पंचायत, ठीक है, या ग्राम पंचायत। अब जब 4-5 ऐसे गांव मिल जाते हैं तो उसको हम कहते हैं जी पंचायत समिति। ठीक है, कई ग्राम पंचायतों को मिलाकर पंचायत समिति का गठन होता है। मतलब ऐसे ऐसे छोटे छोटे ग्राम पंचायत को जब मिला देते हैं तो पंचायत समिति बनती है। ठीक है, इन्हें मंडल या प्रखंड स्तरीय पंचायत भी कह सकते हैं। ठीक है, इनका चुनाव उस इलाके के सभी पंचायत सदस्य करते हैं। मतलब ये देखो, यानी इस एरिया के ये एक जो है ना, एक पंचायत के अंदर से, पंचायत सभा के अंदर से जो जो लीडर चुने गए थे, ये जो अध्यक्ष और सरपंच चुने गए थे, इन चार एरिया से जो जो सरपंच और अध्यक्ष चुने जाते हैं ना, वो ही इस पूरे के पूरे पंचायत समिति के लीडर बनते हैं, ठीक है। यानी इनको आम लोग नहीं चुनते, यहाँ पर जो लोग चुने गए होते हैं ना वो चुनते हैं इनको, ठीक है। क्लियर हो गया। अब बात करते हैं इससे ऊपर, यानी जब ये बहुत सारे पंचायत समिति को मिला दिया जाता है तो बनती है जी अपनी जिला परिषद, ठीक है। ये बनती है जिला परिषद। ये हो गया ग्राम पंचायत, ये हो गया पंचायत समिति और ये हो गया अपना जिला परिषद, ठीक है। किसी जिले के सभी पंचायत समिति को मिलाकर जिला परिषद का गठन होता है, मतलब इन पंचायत समिति को मिलाकर जिला परिषद का गठन होता है, ठीक है। जिला परिषदों के अधिकांश सदस्यों का चुनाव होता है, मतलब इन जो लीडर चुने जाते हैं इसके ज़्यादातर वो इलेक्टेड होते हैं, ठीक है। जिला परिषद में उस जिले के लोकसभा और विधानसभा में चुने गए विधायक और जिला स्तर के संस्थाओं के कुछ अधिकारी भी सदस्य के रूप में होते हैं। मतलब इस जिला परिषद की बात करें तो बहुत सारे लीडर तो चुने हुए होते हैं, बट कुछ कुछ ऐसे लीडर होते हैं जो चुने हुए नहीं होते। जैसे कुछ अधिकारी संस्थाएं होती है ना, उनके जो लीडर होते हैं वो भी इसके हेड होते हैं और वो चुने हुए नहीं होते। और बाकी लोकसभा और विधानसभा के भी कुछ मेंबर जिला परिषद के सदस्य होते हैं, ठीक है जी। क्लियर हो गया। मतलब सबसे नीचे गांव के अंदर होती है ग्राम पंचायत, उसके ऊपर होती है पंचायत समिति और सबसे ऊपर होती है जिला परिषद, ठीक है। ग्राम पंचायत को कौन चुनता है? नॉर्मल लोग चुनते हैं, ठीक है, जिसको ग्राम सभा बोला जाता है, 18 साल से ऊपर। इनको कौन चुनता है? इनको वो लीडर चुनते हैं जो कि ग्राम सभा से चुने हुए होते हैं, ठीक है। और अगर जिला परिषद की बात करूं तो ये भी बहुत सारे पंचायत समिति से मिलकर बना होता है, ठीक है, और उसके ज़्यादातर जो मेंबर होते हैं वो इलेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो हमें गांव का पूरा का पूरा समझ आ गया। अब बात करते हैं हम शहरों की, ठीक है। स्थानीय शासन वाली संस्थाएं शहरों में भी काम करती है, ठीक है। तो स्थानीय सरकार होती है वो शहरों में भी होती है। जो शहर होते हैं, छोटे शहर होते हैं, उनमें होती है नगर पालिका, ठीक है, नगर पालिका होती है, ओके। और जो बड़े शहर होते हैं, जैसे कि दिल्ली की बात करूँ, बड़ा प्रदेश है, शहर है, तो वहाँ पर जो लोकल गवर्नमेंट या स्थानीय सरकार होती है ना, उसको नगर निगम बोला जाता है। हमारे यहाँ पर नगर निगम बोला जाता है, ठीक है। दिल्ली के अंदर MCD, municipal corporation of Delhi, वो नगर निगम ही हो गया म्यूनसिपल, ठीक है। अब नगर निगम के पदाधिकारी को मेयर कहते हैं, मतलब इसका जो लीडर होता है ना, ये जो इन दोनों का जो लीडर होता है उनको मेयर कहते हैं, ठीक है। और गांव में जो होता है उनको सरपंच कहते हैं, है ना, याद रखना ये बात। नगर पालिका और नगर निगम दोनों का कामकाज निर्वाचित प्रतिनिधि करते हैं, मतलब इन दोनों के अंदर जो भी लीडर चुने जाते हैं ना, वो सारे के सारे इलेक्टेड होते हैं, इनका इलेक्शन होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, नगर पालिका प्रमुख नगर पालिका के राजनीतिक प्रधान होते हैं, ठीक है। मतलब नगर पालिका और जो ये नगर निगम होते हैं ना, इन दोनों के जो लीडर होते हैं ना, वो इलेक्टेड होते हैं और वो पॉलिटिक्स में होते हैं, ठीक है जी, क्लियर हो गया।
अब थोड़ा सा स्थानीय सरकार के बारे में और भी डिटेल में जान लेते हैं। भारत में स्थानीय सरकार दुनिया में अब तक सबसे बड़ा प्रयोग है। मैं आपको बता दूं, भारत के अंदर ये जो नगर पालिका और ये जो ग्राम पंचायत होता है ना, इनमें पता है कितने लीडर चुने जाते हैं? 36 लाख, जो कि बहुत सारी कंट्री की कुल आबादी से भी ज़्यादा है, ठीक है। इतने लीडर चुने जाते हैं हमारे स्थानीय सरकारों में। बट हमारी स्थानीय सरकारों में कुछ परेशानियाँ भी हैं, जैसे ग्राम सभाओं की जो बैठक होती है ना, वो नियमित रूप से नहीं होती, ठीक है। मैंने आपको कहा था कि कम से कम 3 बार तो होनी चाहिए, बट कभी कभी 3 बार नहीं होती, जो कि एक अच्छा पॉइंट नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है कि अधिकांश राज्य सरकार ने स्थानीय सरकारों को पर्याप्त अधिकार नहीं दिए हैं। मतलब बहुत सारे राज्य सरकार ने भी बोला था हमारे संविधान ने 1992 में कि राज्य सरकार को कुछ पावर देनी पड़ेगी और कुछ संसाधन देने पड़ेंगे स्थानीय सरकार को, बट कुछ राज्यों ने दी तो है पावर और कुछ संसाधन, बट वो पर्याप्त नहीं है, ठीक है जी। बट फिर भी हमारा जो भारत का स्थानीय सरकार का जो ये स्ट्रक्चर है वो बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छे से काम कर रहा है और एक सफल है, और वो एक सफल स्तर की सरकार है, ठीक है जी। I hope ये वाला पार्ट आपको समझ आया हो। यहाँ पर आपका पूरा का पूरा चैप्टर ख़त्म हो जाता है। अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप कमेंट कर देना, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, इससे मेरे को मोटिवेशन मिलती है। चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल दबाना, क्योंकि फिर बच्चे मेरे को शिकायत करते हैं कि सर आपकी वीडियो अपलोड हो जाती है बट पता नहीं चलता। वो इसलिए नहीं चलता क्योंकि आपने नोटिफिकेशन बेल नहीं दबाया, ठीक है। और साथ ही में यार मेरे दूसरे चैनल का लिंक दे रखा होगा डिस्क्रिप्शन में, उसको भी सब्सक्राइब करना, ठीक है। पहले तो thank you so much, आपने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है मेरे को, ठीक है। मैं ऐसे ही आपके लिए वीडियो लाता रहूँगा, ओके। और ओके एंड यस, अगर आपको इसके नोट चाहिए हो तो वो टेलीग्राम चैनल के अंदर मैंने अपलोड कर दिया एज अ PDF, ठीक है। मतलब टेलीग्राम एक ऐप है, वो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है, या टेलीग्राम पे ही सर्च कर लेना main point study 10th, ठीक है। आप main point study के 10th के टेलीग्राम चैनल पे आ जाओगे, ठीक है। और वहाँ पर आपको सारी की सारी PDF मिल जाएगी, नोट्स वगैरह मिल जाएंगे, ठीक है। पर डिस्क्रिप्शन में एक GPLINK करके भी नोट्स दे रखे हैं, ठीक है, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। उसकी भी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है कि वो नोट्स कैसे डाउनलोड करने हैं, ठीक है यार। सो नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और इंस्टाग्राम फेसबुक पे फॉलो करना चाहो तो उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। ओके जी, बाय बाय।